हेलो दोस्तों, welcome back. Active directory के इस एपिसोड में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, इस एपिसोड में हम जानेंगे विंडोज टाइम सर्विसेज के बारे में और जानेंगे टाइम सर्विसेज कितनी इंपॉर्टेंट है फॉर the Active directory के लिए। ठीक है, तो दोस्तों सबसे ज़्यादा पहला क्वेश्चन तो यही बनता है कि अगर टाइम सर्विसेज ना हो तो हमारे एनवायरनमेंट में क्या-क्या इफेक्ट पड़ सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कर्बरोस। ठीक है, कर्बरोस जैसा कि मैंने अभी तक आपको बताया, कर्बरोस क्या है हमारा ऑथेंटिकेशन प्रोटोकॉल। ठीक है, और ये हमारा प्राइमरी ऑथेंटिकेशन प्रोटोकॉल है। ठीक है, तो अगर आपके कंप्यूटर, आपके क्लाइंट मशीन और सर्वर, सर्वर यहाँ पर है डोमेन कंट्रोलर, ठीक है, DC, अगर इन दोनों के बीच में, ठीक है, पांच मिनट से ज्यादा, ग्रेटर देन फाइव मिनट्स से ज्यादा का टाइम का डिफरेंस है, तो मे बी हो सकता है आपका लॉगिन ना हो। ठीक है, लॉगिन ना हो, मे बी मैंने इसलिए बताया क्योंकि क्या होता है एटी परसेंट केसेस में आपका लॉगिन नहीं होगा, ट्वेंटी परसेंट जो आपके कैसे के थ्रू लॉगिन हो जाएंगे। ठीक है, कैसे के थ्रू लॉगिन हो जाएंगे यूजर्स। ठीक है, तो ये, ये एक प्रॉब्लम आती है अगर आपके टाइम प्रॉपर नहीं चल रहा है। ठीक है, और दूसरा क्या है दोस्तों, क्रिप्टोग्राफी एल्गोरिथम। ठीक है, बहुत सारे ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं या एप्लीकेशंस होते हैं जो क्रिप्टोग्राफी एल्गोरिथम तो यूज करते हैं फॉर दी सम ऑथेंटिकेशंस। ठीक है, तो ये भी एक प्रॉब्लम्स आती है। ठीक है, और थर्ड ऑप्शन क्या है दोस्तों हमारा, डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम लाइक क्लस्टर। ठीक है, सीक्वल, एक्सचेंज, डॉक्यूमेंट। ठीक है, तो इनमें भी प्रॉब्लम्स आएगी। ठीक है, और फोर्थ है हमारा जो एडी के टर्म्स में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एडी रिप्लिकेशंस। ठीक है, एडी रिप्लिकेशंस के एडी रिप्लिकेशंस में कोई प्रॉब्लम आएगी, यू मतलब आपका डेटाबेस रिप्लिकेट नहीं हो पाएगा, प्रॉपर सिंक नहीं हो पाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो दो मेजर चीजें हैं Active directory कम्स, अ, के सिनेरियो के हिसाब से, कर्बरोस और एडी रिप्लिकेशंस। ठीक है, अब सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आता है कि दोस्तों कि टाइम सर्विसेज को हम कैसे कॉन्फ़िगर करें। ठीक है, कैसे कॉन्फ़िगर करें कि वो पूरे इंटायर फॉरेस्ट में प्रॉपरली काम कर सके। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे पास दो ऑप्शंस हैं टाइम सर्विसेज को कॉन्फ़िगर करने के लिए। ठीक है, पहला ऑप्शन क्या है कि जो हमारा मान लीजिए कोई एक सिंगल डोमेन है, ठीक है, सिंगल डोमेन में हो सकता है दो डोमेन कंट्रोलर हो। ठीक है, इसके ऊपर पीडीसी रोल पड़ा हुआ है, पीडीसी यहाँ पर हो गया प्राइमरी डोमेन कंट्रोलर, जिसको हम PDC emulator बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर पहला ऑप्शन दोस्तों हमारा क्या है कि जो है हम पीडीसी जिस डोमेन कंट्रोलर के ऊपर, आपको जैसा कि मैंने बताया था अपने PDC emulator के वीडियो में, इसके जब डिटेल में हमने डिस्कस किया था, तो मैंने आपको बताया था PDC emulator ऑथेंटिकेशन को ग्रांट करता है लास्ट ऑथेंटिकेशन, ठीक है। तो इसीलिए माइक्रोसॉफ्ट क्या रिकमेंडेड करता है कि आपका जो टाइम सर्विसेज हैं, ठीक है, वो हमेशा PDC emulator के पास में रहनी चाहिए, ठीक है। NTP सर्विसेज, ठीक है, NTP भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया कि पीडीसी जो है हमारा दो ऑप्शंस हैं यहाँ पर। हमारा फर्स्ट ऑप्शन क्या है दोस्तों कि पीडीसी जो है उसके ऊपर, ठीक है, अगर ये ऑप्शन पहले यूज होता था, ठीक है, क्या होता था पहले हम फिजिकल सर्वर्स यूज करते थे, अभी क्या वर्चुअल सर्वर यूज कर रहे हैं। जब हमारा फिजिकल सर्वर होता था, ठीक है, तो उसमें एक CMOS बैटरी लगी होती थी, ठीक है, CMOS बैटरी लगी होती थी। CMOS बैटरी क्या करती थी, जो कि टाइम को मैनेज करती थी। अब क्या होता था, लोग पहले क्या करते थे, इस CMOS बैटरी के थ्रू ही एक बार टाइम सेट कर दिया, CMOS बैटरी चलती रही, टाइम आपको बताती रही। जैसे ही आपकी मोबाइल की वॉच हो गई, उसमें बैटरी पड़ी हुई है, वॉच है, जब तक बैटरी है तब तक वॉच सही चल रही है, आपने एक बार टाइम सेट कर दिया, सही चल चल रही है, ठीक है। दूसरा क्या है ऑप्शन, एक्सटर्नल डीएनएस, ठीक है। अभी क्या है, जैसे हमारा मोबाइल आ गया है, ठीक है, मोबाइल पे क्या है, जैसे आपका टाइम मैनेज हो रहा है वो थ्रू दी इंटरनेट हो रहा है, ठीक है, आपका आपका मोबाइल इंटरनेट के से कनेक्ट है, टाइम उठा रहा है, ठीक है, वो चलता जा रहा है। अगर आपके मोबाइल में इंटरनेट ना चले लंबे टाइम के लिए और मोबाइल शट डाउन रहे, स्विच ऑफ रहे, तो आपको फिर से टाइम चेंज करना पड़ेगा, टाइम को अपडेट करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये पूरा जो दूसरा ऑप्शन है वही ऑप्शन है कि एक्सटर्नल टाइम, ठीक है, एक्सटर्नल टाइम आप यूज कर सकते हो विद PDC emulator, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों हम समझते हैं सबसे पहला, ठीक है, सिनेरियो। सिनेरियो के हिसाब से क्या है, यहाँ पर देख लीजिए आपको मैंने क्या किया है, ये सर्वर्स को इस आइकन से शो किया है, वर्क स्टेशन को इस आइकन से, और पीडीसी जो एमुलेटर रोल है उसको इस आइकन से शो किया है, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं दोस्तों कि ये हमारे पास तीन डोमेन है, ठीक है, ये तीन डोमेन है और इसका जो ये डोमेन है ये हमारा फॉरेस्ट है, करेक्ट, ये हमारा फॉरेस्ट है, ठीक है, ये हमारा फॉरेस्ट है और ये हमारे Child Domain है, ठीक है। अगर मैं इनके नाम लिख देता हूँ, ये हमारा ऊपर लिख के आ गया, ये हमारा क्या है, रूट डोमेन है, ठीक है, रूट डोमेन भी बोलते हैं फॉरेस्ट वाले को, और नीचे वाले को हम बोलते हैं Child Domain. ये दोनों हमारे Child Domain है, करेक्ट। तो ये ये हमारे तीन तीन सर्वर मैंने इनके ऊपर डाले हुए हैं, ठीक है, तीन तीन सर्वर मैंने इसके ऊपर डाले हुए हैं।
तो आप देख सकते हो हमारे जो तीन सर्वर्स हैं, ठीक है, एक ये सर्वर्स हो गया और एक ये हो गया, एक ये हो गया, ठीक है। तीन सर्वर मैंने हर जगह डाले हुए हैं और इन तीन सर्वर्स को मैंने अब रोल असाइन कर दिया है पीडीसी। रेस्ट रोल्स जो भी बचे वो मैं उसकी बाद में बात, इस वीडियो में कोई बात नहीं करना है, सिर्फ ओनली पीडीसी के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। आप पीडीसी देख सकते हो कि पीडीसी रोल पड़ा हुआ है, ये पीडीसी मैंने नाम लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे भी पीडीसी आप रोल देख सकते हो, ठीक है, और यहाँ पे भी आप पीडीसी रोल देख सकते हो। दोस्तों पीडीसी रोल पे हमें फोकस करना है यहाँ पर, ठीक है। पीडीसी बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जब हम टाइम के बारे में बात करते हैं, ठीक है। अब ये पीडीसी पड़ा हुआ है, पीडीसी रोल डोमेन वाइज होता है, इसलिए तीनों डोमेन में है, ठीक है। अब यहाँ पर ये कुछ सर्वर्स हैं और कुछ क्लाइंट मशीन्स हैं, वर्क स्टेशंस हैं, ठीक है। अब दोस्तों क्या है, यहाँ पर हमारे पास दो ऑप्शंस हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया था, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन क्या है कि मैं जो ये वाला हमारा रूट पीडीसी है, ठीक है, इसकी सीमॉस बैटरी वाला, ठीक है, सीमॉस बैटरी से ही अपना टाइम उठाए। दूसरा ऑप्शन क्या था दोस्तों कि ये एक्सटर्नल से टाइम उठाए, ठीक है, करेक्ट, CMOS बैटरी से टाइम उठाए। दूसरा ऑप्शन क्या हुआ, External Time server हो। External Time server यहाँ पर क्या-क्या हो सकते हैं कि मैंने कोई लिनक्स, ठीक है, या फिर विंडोज सर्वर लिया, उसके ऊपर टाइम सेट कर दिया, ठीक है, टाइम सेट कर दिया। टाइम कहाँ से उठाएगा, बाहर से उठा सकता है, माइक्रोसॉफ्ट के खुद के सर्वर हैं टाइम सर्वर, ठीक है, इंडियन, इंडियन सर्वर्स भी हैं टाइम सर्वर्स जो प्रोवाइड कराते हैं आपको टाइम सर्विसेज, ठीक है। तो ये दो तीन जगह से उठा सकता है, बट इसके लिए आपको पोर्ट ओपन होने चाहिए, ठीक है। इसका जो टाइम सर्विसेज का पोर्ट होता है दोस्तों वो होता है वन टू थ्री, ठीक है, यूडीपी वन टू थ्री, ठीक है। तो ये आपका पोर्ट ओपन होना चाहिए फायरवॉल पे, जिस पे भी यूडीपी, ठीक है, ये यूडीपी पोर्ट आपका ओपन होना चाहिए वन टू थ्री। यूडीपी पोर्ट सारे के सारे डोमेन कंट्रोलर के बीच में भी वन टू थ्री पोर्ट ओपन होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे भी वन टू थ्री पोर्ट ओपन होना चाहिए, ऊपर भी हर जगह वन टू थ्री पोर्ट ओपन होना चाहिए, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया। अब दोस्तों हम आते हैं कि ये पोर्ट वोर्ट तो हमने ओपन कर लिया, एक्सटर्नल भी सेट कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पर हम, ठीक है, अब हमारे पास क्या है चैलेंज कि यहाँ पर हमें इस पीडीसी के ऊपर कॉन्फ़िगरेशन करनी पड़ेगी, ठीक है। तो दो ऑप्शंस हैं हमारे पास, जैसा कि मैंने बताया आपको, एक है लोकल, ठीक है, लोकल, और दूसरा है क्या है हमारे पास सेकंड ऑप्शन एक्सटर्नल, ठीक है, एक्सटर्नल, ठीक है। अभी हम इसको समझ लेते हैं अच्छे से। तो ये जो कॉन्फ़िगरेशन है जो मैंने लोकल और एक्सटर्नल लिखी, ये रूट पीडीसी की लिखी, ठीक है। रूट पीडीसी के पास टाइम आ गया, ठीक है। जस्ट सपोज इसको लोकल से टाइम मिला या एक्सटर्नल सोर्स से मिला, ठीक है। अब ये आगे कैसे देगा, मतलब इन सर्वर्स को, ये डोमेन कंट्रोलर्स हैं, इन डोमेन कंट्रोलर्स को कैसे आगे प्रोसीड करेगा, ठीक है। तो आगे कैसे इन डोमेन कंट्रोलर को दिया जाएगा ताकि वो क्लाइंट मशीन को दे सके। क्लाइंट मशीन मतलब यहाँ पे मेंबर सर्वर्स ये हो गए और ये हमारे वर्क स्टेशंस हो गए क्लाइंट मशीन, ठीक है। तो ये, ये जो ना पीडीसी से रिक्वेस्ट करेंगे ये दोनों, जैसे ये दोनों रिक्वेस्ट करेंगे पीडीसी से कि भैया मुझे टाइम बताओ, ठीक है, टाइम बताओ तो मैं आगे फर्दर दे सकूँ, ठीक है। ये, ये पीडीसी पीडीसी से बात करेगा टाइम के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हो जो मैंने, अ, इस डायग्राम में आपको दिखाने की कोशिश की है। मैं इसको एक बार क्या करता हूँ, मैं इसको क्लीन भी कर देता हूँ फिर से, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया। यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो पीडीसी है, ये वाला पीडीसी है, ये वाला पीडीसी है, ठीक है। ये किससे रिक्वेस्ट कर रहा है, फॉरेस्ट के पीडीसी से रिक्वेस्ट कर रहा है कि मुझे टाइम बता दो, ठीक है। तो ये रिक्वेस्ट करते हैं फॉरेस्ट पीडीसी से, ये दोनों पीडीसी, ठीक है। ऐसे हो सकता है आपके पास मल्टीपल और भी डोमेन्स हो, तो वो रिक्वेस्ट करेंगी इससे रूट पीडीसी से कि हमें टाइम बता दो, ठीक है, टाइम बता दो। और ये जो चाइल्ड, जो चाइल्ड DC होंगे आपके पास, सॉरी चाइल्ड DC नहीं, जो और डीसीज है यहाँ पर, ठीक है, ये डीसीज हो गए, ये डीसीज हो गए इस डोमेन के, ये भी इससे रिक्वेस्ट करेंगे कि हमें टाइम बता दो, ठीक है। ये फिर फर्दर नीचे इनको प्रोवाइड कर देंगे टाइम, ठीक है, ये फर्दर इनको प्रोवाइड कर देंगे टाइम, जैसे ये इससे मांगेगा, ये इससे मांग लेगा टाइम, ठीक है। तो ये दोस्तों क्या होता है, पूरे इन्वायरमेंट में one two three port, one two three port पूरे इन्वायरमेंट में जितने भी डीसीज होते हैं, ऑल डीसीज के बीच में ये पोर्ट्स ओपन होना चाहिए, ठीक है। इससे फायदा क्या होगा, ये मान लीजिए ये इससे मांग रहा है, ठीक है, आगे चल के ये डीसी डाउन हो गया, ठीक है, मे बी ये डीसी डाउन हो गया, ठीक है, तो ये इससे भी ले सकता है, ठीक है। तो ये पूरी, पूरे के पूरे आपको प्लान करना है। मैं अभी पोर्ट्स वाला जो वीडियो बनाऊँगा, इसका नेक्स्ट एडी पोर्ट्स, उसमें आपको बताऊँगा कि कौन-कौन से पोर्ट कौन-कौन से फायरवॉल पे ओपन कराना चाहिए, इन आउट सब कुछ बताऊँगा, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया दोस्तों।
अब उसके बाद क्या होगा कि ये जो हमारे वर्क स्टेशंस हैं, ठीक है, ये हमारे सर्वर्स और वर्क स्टेशन जो अपने नियरेस्ट डोमेन कंट्रोलर है उससे उठा लेंगे, ठीक है, नियरेस्ट डोमेन कंट्रोलर से टाइम उठा लेंगे, ठीक है। तो ये हो दोस्तों, आशा करता हूँ ये ओवरव्यू आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसको कॉन्फ़िगर करेंगे, प्रॉपरली सेटअप करेंगे और टाइम सिंक्रोनाइज को सिंक्रोनाइज करके देखेंगे, ठीक है। Thank you.